परिचय छात्रो इस पिज़ा को देखो क्या हम इस पिज़ा के आसपास का क्षित्रफल ग्याद कर सकते हैं? इसका उत्तर है हाँ हम इस पिज़ा के आसपास का क्षित्रफल ग्याद कर सकते हैं और क्या हम वृत्ति के अंदर का क्षित्रफल ग्याद कर सकते हैं? क्या तुम जानते हो कि बिज्जा के आसपास के एक्षित्रफल को क्या कहते हैं या वृत्त के अंदर के एक्षित्रफल को क्या कहते हैं तो चलो आज हम वृत्त के बारे में विस्तार से चोड़ा करेंगे आईए शिरू करें उद्देशे इस पार्ट के अंद में आप निम्ण करने में सक्षम हो जाएंगे वृत्य के क्षित्रफल और परिमाप को परिभाशित करना वृत्य के त्रिज्य खंड और वृत्य खंड का क्षित्रफल बताना सम्तल आकरितियों के संयोजनों के क्षित्रफल की करना करना व्रित्य का परिमाप और क्षित्रफल एक समेक्षा व्रित्य के परिमाप को परीधी कहते हैं व्रित्य के चारों तरफ की दूरी परीधी कहलाती है व्रित्य की परीधी का उसके व्यास से अनुपाद अचर होता है इस अचर अनुबात को पाई से निरूपित करते हैं या परीधी बराबर पाई गुणा व्यास होता है जो की बराबर है पाई गुणा दो आरके जहां आर वृत्त की त्रिच्या है जो बराबर है दो पाई आरके पाई एक आपरिमे संख्या है जिसका दशमलव के पंद्रवें स्थान तक मान तीन दशमलव एक चार एक पाँच, नौ दो छै पाँच, तीन पाँच, आठ नौ, साथ नौ इत्याती है। समानिता हम कहते हैं कि पाई लगभग तीन दशमलव एक चार के बराबर होता है। वृत्ति के अंदर के स्थान को उसका अक्षेत्रफल कहते हैं। वृत्ति का अक्षेत्रफल पाई आर का वर्ग होता है, जहां आर वृत्ति की त्रिच्या है। वृत्ति के परिमाप और चित्रफल का उधारण एक। एक वृत्तिय फूलों की क्यारी की त्रिच्या 9 मीटर है। फूलों की क्यारी का परिमाप या क्षेत्रफल ग्याद कीजिए। हल, हम जानते हैं कि परिमाप दो पाई आर होता है। मान रखकर गणना करने पर हमें परिमाप 56.5487 मीटर प्राप्त होता है। अता, फूलों की क्यारी का परिमाप या क्षेत्रफल 56.5487 मीटर है। व्रित्य के परिमाप और खेत्रफल का उधारन दो यदि व्रित्य की तरिज्या 8 सेंटिमीटर है, तो उसका परिमाप और खेत्रफल ग्याद कीजिए। हल, हमें तरिज्या ग्याद है, जो की 8 सेंटिमीटर है, व्रित्य के परिमाप का सूत्र प्रयोग करते हुए, जो की P बराबर 2 पाई आर है, हमें परिमाप 50.24 सेंटिमीटर प्राप्त होता है। और हम जानते हैं कि व्रित्य के क्षित्रफल के लिए गुण सूत्र A बराबर पाई आर का वर्ग होता है, अता हल करने पर हमें क्षित्रफल 200.9 शे वर्ग सेंटिमीटर प्राप्त होगा। व्रित्य के परिमाप और च्षित्रफल का उधारण 3 बैल गाड़ी के पहिय की तरिज्या 60 सेंटिमीटर है। यदि पहिया एक बार खुमता है, तो बैल गाड़ी कितनी दूर चलेगी। हल यदि पहिया एक बार घुमता है, तो बैल गाड़ी पहिये के परिमाप जितनी दूरी तह करेगी। चरण एक हम जानते हैं कि परिमाप बराबर 2 पाई आर होता है। अताह हल करने पर हमें 376.8 सेंटिमीटर प्राप्थ होगा। अताह बैल गाड़ी पहिये के एक चक्कर में 376.8 सेंटिमीटर चलती है। वृत्य के त्रिज्य खंड का क्षित्रफल वृत्य के मुख्यता दो खंड होते हैं। पिज़ा खंड को त्रिज्य खंड कहते हैं और जीवा द्वारा बनाए गए खंड को वृत्य खंड कहते हैं। हम त्रिज्य खंड के कोणों का संपून वृत्त के कोणों से तुलना करके इसका क्षित्रफल ग्यात कर सकते हैं। वृत्त में एक कोण, दो पाई और क्षित्रफल पाई आर वर्ग होता है। अताह थीटा कौन दो पाई के स्थान पर वाले एक त्रिज्य खंड का क्षित्रफल अवश्य ही थीटा बटे दो पाई गुणा पाई आरवर्ग होना चाहिए, जो की थीटा बटे दो गुणा आरवर्ग के रूप में सरल किया जा सकता है. त्रिज्य खंड का क्षित्रफल बराबर एक बटे दो गुणा थीटा गुणा आरवर्ग है जब थीटा रेडियन में हो त्रिज्य खंड का क्षित्रफल बराबर एक बटे दो गुणा थीटा गुणा पाई बटे एक स्वस्ती गुणा आरवर्ग है जब थीटा डिक्री में चाप की लंबाई इसी प्रकार चाप एक द्रिज खंड या व्रित खंड की लंबाई होती है L पराबर थीटा गुणा आर जब थीटा रेटियन में हो L पराबर थीटा गुणा पाई बटे 180 गुणे आर जब थीटा डिगरी में हो एक व्रित के व्रित खंड का क्षित्रफल व्रित खंड का क्षित्रफल त्रिज खंड के क्षित्रफल में से त्रिकोणिये भाग को निकाल देने से प्राब्त होता है व्रिद्ध खंड का अक्षित्रफल बराबर एक बटे दो गुणा थीटा घटा साइन थीटा गुणा आर फर्ग जब थीटा रेटियन में हो। एक व्रिद्ध के व्रिद्ध खंड और त्रिज्ध खंड के क्षित्रफल का उधारण। आईए इसे हल करते हैं। बटे 360 डिगरी गुणे πाई आर का वर्ग है। अता गणना करके हल करने पर हमें 235.5 वर्ग सेंटिमीटर प्राप्थ होगा। लगू व्रिद्ध खंड का क्षित्रफल ओ एसेंटिमीटर प्राप्थ होगा। लगु वृत्यखंड ACB काक्षित्रफल बराबर लगु त्रिजखंड OACB काक्षित्रफल घटा त्रिभुज OAB काक्षित्रफल बराबर 38.5 घटा 50 बराबर 28.5 cm वर्क है। उधारण 21 cm त्रिजखंड वाले एक वृत्त में एक चाप केंद्र पर 60 डिगरी का कोण अंत्रेत करती है। ज्याद कीजिए चाप की लंबाई चाप द्वारा निर्मित त्रिजखंड काक्षित्रफल और संगत चाप द्वारा निर्मित वृत्ति खंड काक्षित्रफल। हल वृत्ति की त्रिजख्या यानी आर बराबर 21 cm है। दिये गए चाप द्वारा अंत्रेत कोण बराबर 60 डिगरी है। हम जानते हैं कि थीटा कोण वाले त्रिजखंड के चाप की लंबाई थीटा बटे 360 डिगरी गुणे 2 पाई आर है। आता चाप ACB की लंबाई 60 डिगरी बटे 360 डिगरी गुणे 2 गुणे 22 बटे 7 गुणे 21 होगी जोकी 22 cm के बराबर होगी। त्रिजखंड OACB का क्षित्रफल 60 डिगरी बटे 360 डिगरी गुणे पाई आर का वर्क है जोकी हल करने पर 231 वर्क सेंटिमीटर प्राप्त होगा। त्रिजखंड OACB का क्षित्रफल 60 डिगरी है आताहत त्रिभुज OAB एक संबाहु त्रिभुज है त्रिभुज OAB का क्षित्रफल बटे गुणा भुजा के वर्क के जोकी गणना करने पर 441 वर्क मूल 3 बटे 4 वर्क सेंटिमीटर प्राप्त होगा। व्रिद्खंड ACB का क्षित्रफल बराबर OACB का क्षित्रफल गटा त्रिभुज OAB का क्षित्रफल है आताह व्रिद्खंड ACB का क्षित्रफल 231 गटा 441 वर्क मूल 3 बटे 4 वर्क सेंटिमीटर है। एक वृत्य के वृत्य खंड और त्रिज्य खंड के क्षित्रफल का उधारण एक छाते में समानदूरी पर आठ तीलियां हैं, छाते को 45 cm त्रिज्य वाला सपाठ वृत्य मान कर उसकी दो क्रमागत तीलियों के बीच का क्षित्रफल ग्याद कीजिए हल छाते में आठ तीलियां हैं, दो क्रमागत तीलियों के बीच का क्षित्रफल कालपनिक चप्टे वृत्य के केंद पर 360 डिग्री बटे 8 बराबर 45 डिग्री का कौन अंतरित करता है दो क्रमागत तीलियों के बीच का क्षित्रफल 45 डिग्री बटे 360 डिग्री गुणा पाई आर वर्ग के पराबर है अता हल करने पर हमें यहा 22,275 बटे 28 वर्ग सेंटिमीटर प्राब्द होगा समतल आकृतियों के संयोजनों के क्षित्रफल हमने विभिन आकृतियों के क्षित्रफल भिन भिन रूप से ग्यात करना सीख लिया है अब हम समतल आकृतियों के कुछ संयोजनों यानि कॉम्बिनेशन्स के क्षित्रफल ग्यात करेंगे तो आओ कुछ उधारणों को हल करें उधारण दी हुई आकरिती में छायांकित क्षित्र का क्षित्रफल ग्याद कीजिए यदि केंद्र ओ वाले दोनों संकेंद्रिये वृत्तियों की तरिज्याएं क्रमचा 7 सेंटीमीटर और 14 सेंटीमीटर हैं तथा कौन A, O, C बराबर 40 डिक्री है इसे हल करने के लिए पाई बराबर 22 पटे 7 का उपयोग करते हैं हल आंत्रिक वृत्ति की तरिज्या 60 सेंटीमीटर है बाहरी वृत्ति की तरिज्या 14 सेंटीमीटर है छायांकित क्षित्र का क्षित्रफल पराबर है तरिज्यखंड O, A, F, C के ख्षेद्रफल घटा त्रिज्य खंड O-B-E-D के ख्षेद्रफल के अता, गणना करके हल करने पर हमें ये 154 बटे 3 cm वर्ग प्राप्थ होगा सम्तल आकृतियों के संयोजन के ख्षेद्रफल उधारण, 4 cm भुजावाले एक वर्ग के प्रतेक कोने से 1 cm त्रिज्य वाला वृत्त का चतुर्थांश और दिये गए चित्र के अनुसार 2 cm व्यास वाला एक वृत्त काटा गया है वर्ग के बचे हुए भाग का ख्षेद्रफल ग्यात कीजिए हल प्रतेक चतुर्थांश 1 cm त्रिज्य वाले वृत्त का 90 डिगरी का त्रिज्य खंड है प्रतेक चतुर्थांश का ख्षेद्रफल बरावर होगा 90 डिगरी बटे 360 डिगरी पाई आर वर्ग के जोकी हल करने पर 22 बटे 28 वर्ग सेन्टीमीटर प्राप्थ होगा वर्ग का क्षित्रफल बराबर भुजा के वर्ग अर्थात 16 वर्ग सेंटिमीटर है। वृत्य का क्षित्रफल बराबर पाई आर वर्ग अर्थात 22 पटे 7 वर्ग सेंटिमीटर है। चायांकित भाग का क्षित्रफल बराबर वर्ग का क्षित्रफल घटा वृत्त का क्षित्रफल घटा चार गुणे चतुर्थांश का क्षित्रफल गड़ना करके हल करने पर हमें चायांकित भाग का क्षित्रफल 68 बटे 7 वर्ग सेंटिमीटर प्राप्थ होगा क्या आप जानते हैं? कि लंबाई आर के लिए भी प्रयुक्त किया जाता है, यानि वक्र के सभी बिंदूओं से केंद्र की समान दूरी। एक वृत्थ एक बहुभुज में अंतर वृत्थ कहलाता है, यदि बहुभुज की प्रतेक भुजा वृत्थ की स्पर्श रेखा हो, एक वृत्थ किसी बहुभुज के बही वृत्थ कहलाता है, यदि बहुभुज का प्रतेक शीर्ष वृत्थ की परिधी पर स्थिध होता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं वृत्य की परिथी दो पाई आर होती है वृत्य का क्षिद्रफल पाई आर वर्ग होता है थीटा कोण और आर दिच्या वाले एक वृत्य के त्रिजिखंड के चाप की लंबाई थीटा बटे 360 गुणन दो पाई आर होती है थीटा कोण और आर दिच्या वाले एक वृत्य के त्रिजिखंड का क्षिद्रफल थीटा बटे 360 गुणन पाई आर वर्ग होती है वृत्य के वृत्य खंट का क्षित्रफल बराबर संगत त्रिजिखंड का क्षित्रफल घटा संगत त्रिभुच का क्षित्रफल होता है